एक समय की बात है एक लड़का था उसका नाव रोहन था एक दिन उसे स्कूल की तरफ से पिकनिक पर जाना था उसके माता पिता को भी काम से बाहर जाना था उसी दिन पिकनिक के दिन उसने अपने दोस्तों के साथ बहुत मजा किया पिकनिक में मजा करने के बाद वह अपने घर वापस लोटाया लेकिन उसके माता पिता अभी तक नहीं आये थे घर में आने के बाद उसने मुहा धोकर खाने की तयारी की क्योंकि वह बहुत ठक गया था और उसे नीन आ रही थी वह सोने चला गया थोड़े देर बाद उसे ऐसा लग रहा था कि कोई उसके सरीर पर स्क्रैच कर रहा है अगले दिन सुभा उठकर जब उसने देखा कि उसके सरीर पर बहुत सारे स्क्रैचेस है तो उसने सोचा कि उसने ही नीन में अपने सरीर पर स्क्रैचेस कर लिये है अगले सुभा जब उठा तो उसे अपने सरीर पर फिर से उससे भी ज़्यादा स्क्रैचेस देखे तो वह बहुत ड़ गया तो उसने सोचा कि वो अपने दोस से यह बात करे और वही उसे कोई रास्ता दिखा सकता है तो वो अपने दोस से मिला और उसने उसे सारे घटनाएं बता दी जो उसके साथ हुआ था तो सोचिए उसके दोस्त ने उसे क्या कहा होगा अगर आपको जाना है इसके आगे क्या हुआ तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दवाना बिल्गू ना भूले जिससे हमारा जो पार्ट टू आप चाहते हैं आए उसे आप देख सके आप जा देख सके हैं आपको घबता ёता है पलू झाहते हैं है इसमेआ है सब्सक्राइब करिए हैं थ SHA-इब बेल् आपको सके हमारे